नमस्कार प्राइम टीवी में आपके स्वागते मैं हूँ आपके साथ शिखा महरोत्रा लखीमपुर केरी में बाग का आतंग थमने का नाम नहीं ले रहा है ताज़ा मामला कोटवाली तिकोनिया के खैर्थिया मजरा खैरी गौडी का है जहां आदमखुर बागिन इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी अपना निवाला बना रही है देखें रिपोर्ट बढ़ते हुए शहरी करण का वन संपदा पर प्रतिकूल प्रभाव बढ़ रहा है और जिसके चलते आए दिन वन जीव सडक पर और गाम में भटकते रहते हैं और मौका पाकर हमला कर देते हैं जी हां हम बात कर रहे हैं लखीमपुर की जहां आए दिन बागों के हमलों की घटना सामने आती रहती है यह ताजा मामला कुटवाली टिकुनिया के खैटिया मजरा खैरी गौडी का है जहां आदम खोर बागी ने बंता सिंग की पतनी मिंदो कौर को मौत के घाट उतार दिया तो वहीं ग्राम तेलियार के वेली चपरा में दो लोगों को अपना निवाला बनाए आदम खोर शेर हो चुका है लगबाग किस बाइस घटना हो चुकी है यहां के तेरा चौदा गौण में की आना जाना बाहर निकलना खेती करना सब दिश्वार हो चुका है और वनिवाग की टीम लगी हुई अभी तो कोई कारवाई नहीं हुई है यहां जीना दस्वार हो चुका है यहां तो अपनी खेती चोर दें वनिवाग माजबा दे दे हम लोग खेती चोर देते हैं अपना घास काटने गए एक युवक पर हमला कर युवक को मौत की घाट उतार दिया इस तरह से इस आदम खोर बागिन के हमले में अब तक 21 लोग मारे गए यह बागिन इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी निशाना बना रही है इतना हम मतलब तंग हो गया है पूछो मत क्योंकि अब खेत में से एक और तो को लेके चला गया है तो चकर यह है कि हम क्या मतलब बर्दाश करेंगे बर्दाश नहीं कर सकते और लेकिन यार जंगल वाले जो भी आ जाएंगे और पीटेंगे भी दरसल बताया जा रहा है कि आदम खोर बागिन बहुत तीजी के साथ अपना ठिकाना और लोकेशन बदल रही है मिंदो कोर की ताजा घटना से ग्रामीडों में काफी आक्रोश है ऐसे में पूरे इलाके में ही देह्शत का महोल बन गया बागों के भय से लोगों ने खेतों की तरफ जाना बन कर दिया तुमहीं गाओं में फूस के छप्परों में रहने वाले गरीब ग्रामीडों में अपने परिवार के सुरक्षा को लेकर डर सताने लगा और वन विभाग के कर्मचारियों के खिलाफ आक्रोश पनप्ता दिखा ग्रामीरों के आक्रोश के बाद पहुची वन विभाग की टीम ने इस आदम फोर बागिन को पकड़ लिया है जिसके बाद ग्रामीरों ने राहत की सास ली अब देखने वाली बात ये होगी कि वन विभाग की टीम आगे विभागों के आदम को रोपने के लिए क्या कुछ कदम उठाती है ग्रामीरों ने वन विभाग से भवश्व में बागों की देहशत से निजाद दिलाने की मांग की है और जिले में बाग के हमले की पहली घटना नहीं है खैर अब देखना ये होगा कि ग्रामीरों को बागों के आतन से कब छुटकारा मिलेगा फिलहाल इस खास रिपोर्ट में तही आप देखते रहेए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार